जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं आपके लेखपाल और वनरक्षक एग्जाम के लिए मुहावरे से संबंधित क्वेश्चन कौन से बनते हैं, ठीक है। तो इसमें हम दोस्तों मुहावरे देखेंगे जो कि देखिए थोड़ा सा कठिन होते हैं, ठीक है। आपको समझना होता है, देखिए इनको रटना नहीं होता, केवल समझना होता है। और यहाँ से आपके दो क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं बन सकती हैं, क्योंकि पिछली बार दो क्वेश्चन कम से कम पूछे गए। और आपको बता दें कि इस बार हमने हिंदी और gramin_parivesh की क्लासें चलाई हैं। अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो जाइए, आपको डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे लिंक मिल जाएगा पूरे के पूरे प्लेलिस्ट का, या फिर आप जाइए प्लेलिस्ट पर। जैसे आप प्लेलिस्ट पर जाएंगे दोस्तों ऐसे आपको ये मिल जाएगा। देखिएगा उत्तर प्रदेश लेखपाल परीक्षा दो उन्नीस जून है ना, ये मिल जाएगा। इसमें हमने लेखपाल के सारी सारी वीडियो दोस्तों एक क्रम में लगा दी। इसके अलावा अगर आपने फॉरेस्ट गार्ड का पेपर डाला है, ठीक है, फॉर्म डाला था, तो ये आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि ये है UPSSSC video का, अगर इसका प्रीवियस ईयर पेपर आपने डाला है, आपको देना है दोस्तों एग्जाम, तो यहाँ पे आप इसका प्रीवियस ईयर पेपर देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। उसका पहले देख लीजिएगा क्या क्या है सिलेबस में आपके लेखपाल। तो देखिए हमने क्या क्या पढ़ा दिया। देखिए समास हो चुका है, ठीक, विलोम शब्द पढ़ा चुके हैं, ठीक, वाक्यांशों के लिए एक शब्द पढ़ा चुके हैं। अब देखिए लोकोक्ति मुहावरे आज हम पढ़ाने जा रहे हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि हमने कारक पढ़ा दिया है और दोस्तों काल पढ़ा दिया है, ठीक है, और दोस्तों अनेकार्थी शब्द भी पढ़ा दिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि लगभग दोस्तों आधे से ज़्यादा हमने चैप्टर पढ़ा दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये मुहावरे। देखिए अगर हम बात करते हैं मुहावरे का, तो आपको बता दें मुहावरा मूलतः अरबी भाषा का शब्द है। किसका दोस्तों? अरबी भाषा का शब्द है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है अभ्यास करना। क्या होता है? अभ्यास करना। यानी हम कह सकते हैं किसी भाषा का वह वाक्यांश जो मुख्य रूप से भिन्न अन्य अर्थ को व्यक्त करता है। देखिए मुहावरे जैसा होता है दोस्तों उससे अलग अर्थ, भिन्न, मतलब कि भिन्न अर्थ देगा, ठीक है, मुहावरे कहलाता। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा था कि मुहावरे होता क्या है, तो मैं बता दूं दोस्तों मुहावरे क्या होता है, एक वाक्यांश होता है। देखिए वाक्य का छोटा सा अंश होता है, ठीक है, जबकि दोस्तों लोकोक्ति पूरा का पूरा वाक्य होता है, मुहावरे वाक्यांश होता है। क्वेश्चन बनेगा कि मुहावरा क्या होता है, वाक्य होता है, वाक्यांश होता है, शब्द होता है। दोस्तों इस तरह पूछेगा तो आपको बता देना मुहावरा क्या होता है, वाक्यांश होता है। चलिए अब देखते हैं मुहावरे के बारे में। चलिए पहला है कि अंधेर खाता। आपको पता होगा अंधेर खाता कहते हैं ना, अंधेर खाता चल रहा। अंधेर खाता मतलब क्या होता है? नियम के विरुद्ध कार्य करना, ठीक है, कोई नियम ना हो दोस्तों, नियम के विरुद्ध कार्य करना क्या कहलाता है? अंधेर खाता। चलिए अगला है अक्ल का दुश्मन। अक्ल का दुश्मन होना मतलब क्या होता है? मूर्ख होना, कहना तुम अक्ल के दुश्मन हो, ठीक है। अपना सा मुंह लेकर रह जाना, यानी कि दोस्तों मनोरथ, जो आपकी विफल मनोरथ चाह, मतलब कि आपको पता है कि विफल मनोरथ रह जाना दोस्तों, ठीक है। चलिए अपना उल्लू सीधा करना, देखिए कई बार पूछा गया है, तो स्वार्थ सिद्ध करना, अपना स्वार्थ निकालना मतलब अपना उल्लू सीधा करना। अगला है अक्ल का पुतला। अक्ल का पुतला मतलब क्या होता है दोस्तों कि एकदम अक्ल जैसा, एकदम सेम, तो यानी कि अधिक बुद्धिमान, ठीक है। क्या हो जाएगा? अक्ल का पुतला मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों? अधिक बुद्धिमान। उसके अलावा देखते हैं कि अंधे के हाथ बटेर लगना क्या होता है। अंधे के हाथ बटेर लगना कहते हैं कि अंधे के हाथ बटेर लगे, इसका मतलब क्या होता है? आपको भी पता है कि अयोग्य के हाथ अनायास कोई अच्छी वस्तु का लगना दोस्तों, ठीक है, अंधे के हाथ बटेर, ठीक है, समझ गए ना कि मतलब कि बिना आ, किसी योग्यता के दोस्तों कोई अच्छी चीज मिल जाना, वही समझ सकते हैं कि अंधे के हाथ बटेर लगना। चलिए अगला है अधजल गगरी छलका जाए, मतलब अधजल गगरी छलका जाए, इसका मतलब क्या होता है कि ओछे व्यक्ति का इतरा कर चलना, मतलब जिनके अंदर गुण नहीं होता दोस्तों वो बहुत दिखावा करते हैं, ये समझ सकते हैं, ठीक है। अगला है अंधे को दिया दिखाना। देखिए अंधे को दिया दिखाना मतलब कोई काम तो नहीं भाई, वो अंधा है उसको दिया दिखाओ, दीपक दिखाओ या मोमबत्ती जलाओ या लालटेन जलाओ, कोई मतलब नहीं उसको, क्योंकि उसको कुछ दिख ही नहीं रहा। इसका मतलब क्या होता है कि व्यर्थ का कार्य करना, ठीक है, मतलब बिना फालतू वाला काम कर रहे हैं भैया, अगर अंधे को दिया दिखा रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला है अपने पैरों पर खड़ा होना, मतलब क्या होता है स्वावलंबी होना। क्या हो जाता है? अपने पैरों पर खड़ा होना मतलब स्वावलंबी होना। अगला है अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना, मतलब अपनी बड़ाई खुद कर लेना, अपनी प्रशंसा खुद कर लेना। आपको ऐसे लोग मिलेंगे जो खुद की प्रशंसा खुद ही किया करते हैं, ठीक है। अगला है अक्ल पर पत्थर पड़ना, मतलब कि बुद्धि भ्रष्ट हो जाना। कहें तुम्हारे दिमाग पर पत्थर पड़ेगा, अक्ल पर पत्थर पड़ा है, यानी तुम्हारा बुद्धि भ्रष्ट होगा, ठीक है। ऐसा अंधेर नगरी मतलब कोई नियम कानून ना होना। अंडे से ना, कहते हैं घर में कहा अंडे से ही रहो, मतलब घर में बेकार बैठना, ठीक है। पहले बोलते थे कि कहा घर में अंडे से रहो, मतलब अंडे से ना मतलब क्या, घर में बेकार बैठना, ठीक है। अंधा होना मतलब विवेक हो के ही तुम अंधे हो गए क्या, ठीक है, अंधे हो गए का मतलब क्या, विवेक खो देना, ठीक है। चलिए अगला है आंख की किरकिरी होना, यानी कि क्या होता है, आंखों में चुभने वाला, कहते हैं ना आंख की किरकिरी हो गई, ठीक है। आकाश कुसुम होना, पहुंच से बाहर होना, मतलब आकाश में फूल होना, मतलब इसका मतलब क्या होता है कि पहुंच से बाहर होना। अगला है आस्तीन का सांप होना, मतलब विश्वासघाती होना, कहते हैं ना आस्तीन का सांप पाल रखा था, यानी विश्वासघाती पाल रखा था, ठीक। अगला है आंचल पसारना, यानी कि दया की भीख मांगना, कहते हैं ना बेटा मैं तुम्हारे सामने आंचल पसार रहे, फिल्मों में आपने देखा होगा बहुत गिड़गिड़ाती हैं हीरोइन की माँ, सॉरी हीरो की माँ है ना, गुंडा के सामने। चलिए अगला है आधा तीतर आधा बटेल, इसका मतलब क्या होता है बेतुका मेल, ठीक है। अगला है आंखों पे चर्बी चढ़ना, देखिए आंखों पे चर्बी चढ़ना कहते हैं ना तुम्हारे आंखों पे चर्बी चढ़ी है ना, मतलब अधिक घमंडी हो गए, ठीक है। अगला है आसन डोलना, जिस पे बैठते दोस्तों उसका आसन डोलना मतलब क्या होता है विचलित होना, क्या हो जाएगा विचलित होना। अगला है आड़े हाथों लेना, यानी कि बुरा भला कहना, कहना वो आने तो उनको आड़े हाथों लेते हैं, मतलब बुरा भला उनको हम सुनाएंगे। अगला है आंखें चार होना, एक दूसरे को देखना, ठीक, आंखें चार होना, एक दूसरे को देखना, ठीक है। अगला है आपे से बाहर होना, मतलब अत्यंत क्रोधित होना, कहते हैं ना कि अभी मैं आपे से बाहर हो जाऊंगा, ठीक है, मतलब कि अत्यंत क्रोधित हो जाऊंगा, फिर मुझे समझ में नहीं आएगा मैं किसको क्या कह रहा हूँ, ठीक है। अगला है आंख का काजल होना, यानी अत्यंत प्रिय, आंख का ये काजल ना, अत्यंत प्रिय होना, आंखों का काजल होना मतलब कि अत्यंत प्रिय होना। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आंख का अंधा गांठ का पूरा, यानी मूर्ख लेकिन धनवान। कभी बार पूछेगा कि गांठ का पूरा, तो इसका पूछे तो आप बताएं धनवान, आंख का अंधा मतलब मूर्ख, ठीक है। चलिए अगला है आंखों का पानी गिरना यानी निर्लज हो जाना। कहिए ना आंखों का पानी गिरने का मतलब आंखों शर्म खत्म पूरी है ना। उल्टी मारा फैलना मतलब उल्टी माला फेरना, इसका मतलब क्या था अनिष्ट काम करना, ठीक है। उल्टी गंगा बहाना मतलब उल्टा काम करना, उल्टी गंगा बहाना मतलब उल्टा काम करना, ठीक है। चलिए अगला है उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, इसका मतलब क्या होता है विशेष जानकारी प्राप्त कर लेना, ठीक है। कि उड़ती चिड़िया का अगर आप पंख गिन रहे हो इसका मतलब क्या बहुत तगड़ी जानकारी आपके अंदर है। अगला है उंगली पकड़कर पहुंच पक, मतलब पहुंचा पकड़ना मतलब धीरे धीरे साहस को बढ़ावा देना, ठीक है। मतलब किसी को अगर आपने थोड़ा लेटने के लिए दे दिया, बैठने के लिए दे दिया, तो कहेगा सोचेगा कि मैं बैठ ही जाऊं, मतलब लेट ही जाऊं, तो वही क्या होता है उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ना, ठीक है। चलिए अगला है एक ही थाली के चट्टे वट्टे मतलब क्या सबका एक समान होना, ठीक है। एक लाठी से सबको हाँकना मतलब दोस्तों सभी को समान समझना, किसी के साथ भेदभाव भेदभाव ना करना। कलम तोड़ना मतलब क्या था बहुत अच्छा लिखना, क्या कलम तोड़ना मतलब बहुत ही अच्छा लिखना, ठीक है। अगला है कलई खुलना यानी कि भेद खुल जाना, कोई भेद प्रकट हो जाना। कलेजे पर पत्थर रखना यानी कठिनता में धैर्य धारण करना, ठीक है। मखमली जूते मारना यानी मीठी मीठी बातों से दोस्तों किसी को लज्जित करना, ठीक है। क्या होता है मखमली जूते मारना। अगला है थाली का बैंगन होना यानी सिद्धांतहीन व्यक्ति, थाली में बैंगन रखिए इधर भागता रहेगा यानी कोई सिद्धांत नहीं उसका, ठीक है। चिकना घड़ा होना कई बार पूछा गया यानी कि निर्लज होना, कहें चिकना घड़ा होना, चिकना घड़ा क्या होता है उससे पानी फेंकोगे खिसक जाएगा। इस तरह से निर्लज आदमी कुछ भी कह लो उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अगला है तलवार की धार पर चलना मतलब बहुत कठिन काम करना, ठीक है। पत्थर की लकीर कहते हैं ना, बहुत पत्थर की लकीर एकदम मतलब कि अमिट होना, मतलब ये मिटेगी नहीं, एकदम होना ही है। अगला है पेट में दाढ़ी होना मतलब दोस्तों कम उम्र में अधिक ज्ञानी हो जाना, मतलब पेट में दाढ़ी होना मतलब क्या कम उम्र में अधिक ज्ञान, ठीक है। पौ बारह होना, देखिए पौ से पौ मतलब क्या होता है एक, आपने लूडो खेला होगा तो पौ एक को पौ कहते हैं ना, पौ से बारह हो गया यानी क्या हो गया लाभ ही लाभ तो हो गया है ना, तो लाभ ही लाभ। अंडे का शहजादा यानी अनुभवहीन होना, मतलब अंडे से निकलो का एकदम से तुमको कुछ पता नहीं ना, तो वही क्या होता है अनुभवहीन होना। अगला है ईद का चांद होना, कहिए ना बहुत दिन बाद दिखाई दे, ये ईद के चांदे होगा का मतलब बहुत दिनों बाद दिखाई देना। गूलर का फूल होना कभी दिखाई ना देना, ठीक है। गूलर का फूल कहीं कभी दिखता है नहीं दिखता ना, तो गूलर का फूल होना कभी दिखाई ना देना। घाट घाट का पानी पीना यानी बहुत अनुभवी होना, ठीक है। चांदी चांदी का ऐनक लगाना मतलब किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाना, दोस्तों इंपॉर्टेंट है याद रखेंगे। चांदी का ऐनक लगाना मतलब क्या किसी प्रकार से प्रतिष्ठा को बनाना। अगला है चांदी का जूता मारना, दोस्तों इंपॉर्टेंट है। चांदी का जूता मारना मतलब क्या होता है रिश्वत देना, ठीक है। क्या होता है रिश्वत देना, ठीक है। लंगोट में फाग खेलना, इसका मतलब क्या होता है अल्प साधन होते हुए भी विलासी होना, लंगोट में फाग खेलना। सफेद हाथी बांधना, इसका मतलब क्या होता है अलाभकारी कार्य करना। गुदड़ी का लाल होना इंपॉर्टेंट है याद रखना। असाधारण वस्तु में अनमोल पदार्थ का छिपा रहना यानी गुदड़ी का लाल होना। सब्ज बाग दिखाना मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया यूपी टेट सुपर टेट में दोस्तों। तो सब्ज बाग दिखाना इसका मतलब क्या होता है? लालच देकर बहलाना फुसलाना दोस्तों, याद रखेंगे। नाक का बाल होना, बहुत प्रिय होना यानी कि अत्यंत प्रिय होना, नाक का बाल होना। अगला है अंगूठे पर मारना यानी कि परवाह न करना, कहेंगे हमें अंगूठे पे ना, मतलब अंगूठे मारना मतलब परवाह ना करना। हाथ के तोते उड़ जाना मतलब दोस्तों स्तब्ध हो जाना, एकदम से स्तब्ध, ठीक है। चलिए मुट्ठी गर्म करना दोस्तों क्वेश्चन आपका पूछा गया है सुपर टेट में। तो मुट्ठी गर्म करना इसका मतलब क्या था? घूस देना, कहते हैं ना मुट्ठी गर्म कर दो, घूस देना, ठीक है। अगला है सांप छछूंदर गति होना यानी दुविधा की स्थिति। मोम होना मतलब द्रवीभूत हो जाना, बहुत जल्दी गल जाना, ठीक है। चलिए पसीज जाना ना। लंगोटिया यार होना मतलब कि गहरी मित्रता, ठीक है, गहरी मित्रता। सूरज को दिया दिखाना यानी श्रेष्ठ के विषय में कुछ कहना, सूरज को दिया दिखाने के बराबर है, ठीक है। अगला है अरण्य चंदिका होना यानी कि निष्प्रयोजन पदार्थ होना। दांतों तले अंगुली दबाना यानी हैरान होना दोस्तों। खेत रहना मतलब यानी कि वीर गति को प्राप्त होना यानी खेत रहना। कान लगाना मतलब ध्यान देना, कहें कान लगा के सुन लो, ध्यान देके ना। कलेजा मुंह में आना यानी दुख होना, ठीक है। खटाई में पड़ना कुछ निर्णय न ले पाना दोस्तों, खटाई में पड़ना कहलाता है। खून का घूंट पीना यानी कि अपमान सहना, क्या होता है? खून का घूंट पीना यानी अपमान सहना। अगला है गागर में सागर भरना यानी थोड़े में बहुत कुछ करना, जैसा कि बिहारी जी ने कहा था सतसैया के दोहरे जो नाभिक के तीर और देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। अगला है गीदड़ भपकी यानी झूठ मूठ डराना दोस्तों, झूठ मूठ का डरा देना गीदड़ भपकी कहलाता है ना, थोड़ा सा ऐसे डांटना डरा देना, ठीक है। गंगा नहाना यानी कठिन कार्य करके छुट्टी मिल जाना, कहते नहीं कि बोलेगा दोस्तों आ, पिताजी बोलते क्या कि बेटी शादी कर ले समझ लो गंगा नहा लिया ना, वही चीज़ें मतलब कि बहुत कठिन काम से छुट्टी मिल जाना। गांठ का पूरा यानी धनी, घड़ों पानी पड़ना यानी कि अत्यंत लज्जित होना, ठीक है। घाट घाट का पानी पीना, संसार का अनुभव प्राप्त कर लेना। चिकना घड़ा होना देखिए तो करवा चुके हैं, निर्लज होना। चिराग तले अंधेरा यानी निकट के दोष को ना देख पाना दोस्तों, चिराग तले अंधेरा इंपॉर्टेंट है। ढाक ढाक के तीन पात दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी सदा एक ही से रहना, एक ही दशा में रहना, वही कहता है ढाक के तीन पात, ठीक है। दो नावों पर सवार होना यानी अस्पष्ट स्थिति, मतलब कोई पता नहीं है कि हमें कहाँ जाना है। न ते न तीन में न तेरह, मतलब जो किसी भी गिनती में ना हो दोस्तों उसको क्या बोलते हैं, न तीन में हो न तेरह में। पौ बारह होना हमने बता दिया, बहुत अधिक लाभ होना हम पढ़ा चुके दोस्तों, ठीक है। ये देखिए तो हो चुका है। लकीर का फकीर होना, देखिए मुट्ठी गर्म करना, रिश्वत लेना हम पता पढ़ा चुके हैं। लकीर का फकीर होना यानी पुराने विचारों का होना। सींग काट कर बछड़ों मिलाना दोस्तों इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया। तो सींग काट कर बछड़े मिलाना मतलब क्या, छदम वेश बनाकर काम निकालने का प्रयास करना यानी धोखा देने का, ठीक है। हाथ पैर मारना यानी असफल परिश्रम करना या प्रयास करना। कूप मंडूक होना मोस्ट इंपॉर्टेंट, कूप मंडूक मतलब कि कुएं का मेढक होना यानी अत्यंत सीमित ज्ञान होना। आपको पता है कुएं का जो मेढक होता है उसको लगता है यही इतनी बड़ी दुनिया है। अगला है जमीन आसमान एक करना यानी घोर प्रयत्न करना, ठीक है। चलिए अगला है काठ का उल्लू होना यानी मूर्ख हो जाना, बिल्ली के गले में घंटी बांधना यानी कि अपने को संकट में डालना, ठीक है, हथियार डाल देना यानी कि हार मान लेना। अगला है आगे आग लगने पर कुआं खोदना यानी कि संकट के समय बचाव के लिए सोचना। आसमान फट जाना यानी अचानक आफत आ जाना, काठ होना स्तब्ध होना, ठीक है। और घड़ियां गिनना मतलब कि बहुत बेचैनी से इंतजार करना, किसी का कहें घड़ियां गिनना हो एक एक करके ना। पेट पीठ एक करना यानी बहुत कमजोर होना, पेट पीठ एक करना मतलब बहुत कमजोर होना। और दोस्तों ये आपके यूपीएसआई में पूछा गया क्वेश्चन है, काफूर होना यानी भाग जाना। अरण्य रोधक मतलब निरर्थक, काठ का उल्लू यानी कि मूर्ख, पाप की पराकाष्ठा होना यानी पाप का घड़ा भर जाना, आंसू पीकर को पीकर रह जाना दोस्तों, चुपचाप दुख सह लेना। और किताब का कीड़ा होना यानी बहुत अधिक पढ़ने वाला, कच्चा चिट्ठा खोलना यानी सारा भेद खोल देना, त्रिशंकु होना किसी और का ना रहना दोस्तों। और दिनों का फेर होना यानी कि भाग्य का चक्कर, वचन से फिरना यानी कि थूक कर चाटना, और आठ आठ आंसू रोना यानी बहुत अधिक विलाप करना दोस्तों। ये सभी के सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं। छक्का पंजा करना यानी ओछी हरकत से कार्य को सिद्ध कर लेना, छक्का पंजा होना, ठीक है। ओस की मोती यानी सुंदर, ठीक है। कुएं में भांग डालना है सबकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाना, कढ़ी सा उबाल यानी मामूली जोश, और कलम का धनी मतलब कि क्या होगा, अच्छा लेखक। और दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर लेखपाल हो गया, वनरक्षक हो गया या फिर वीडियो, तो आपके लिए ये ई बुक बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप लेना चाहते हैं दोस्तों इसमें सामान्य हिंदी हो जाएगी दोस्तों, पचास रुपये में आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएगी। देखिए क्या क्या होगा इसमें, तो मैं आपको बता दूं इसमें संपूर्ण वर्णमाला होगा, विकारी शब्द यानी संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, अविकारी शब्द समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, विस्मयादिबोधक, निपात, वाक्य, लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य, समास, संधि, रसछंद, अलंकार, रचनाएं और दोस्तों तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशक और आपके पर्यायवाची, विलोम शब्द, अनेकार्थी सब सब कुछ दोस्तों इसी में मिल जाएगा। अगर आप इसे परचेज करना है तो दोस्तों इस नंबर पर हमें पचास रुपये गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम करके इसी नंबर पे आप व्हाट्सअप करके दोस्तों ये पीडीएफ हमसे प्राप्त कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you, love you all.